गुट मॉर्निंग एवरिबन मैं शीतल बाखरे स्टॉक ब्रोकर अन्यूमलोजिस आपने देखा होगा आफ्टर फिर्टीन फॉर्टीन आवर्स हुए होंगे मुझे आपसे बात करके यूट्यूब पे आप जाके देख सकते हो मैंने आपको निफ्टी का perfect level दिया था यहाँ पे और आप यहाँ पे देख सकते हो निफ्टी का नीचे का first target achieve हो चुका है जिस तरीके से मैंने बोला था मैं last week से आपको बोल रही हूँ यहाँ पे कि निफ्टी का target नीचे का ही रहेगा और उसी तरीके से Monday भी आपने देखा market नीचे खुला और निफ्टी 11,557 का अभी तक का low बना चुकी है चलिए मैं आप लोगों के साथ आज trade share करती हूँ कि किस तरीके से जब आपके पास target perfect हो जब आपके पास हर चीज technically analysis की हुई है अगर आज की date का आप total करोगे तो आज तारीक 2 है बट फिर भी उसकी total अगर आप करोगे तो 8 है और 8 तारीक को क्या करना चाहिए किस तरीके से trade करना चाहिए तो मैंने यहाँ पे सिर्फ 10 minute के trade लिये है 9.35 पे मैंने sell कर दिया hero motocop 9.36 पे भी मैंने sell कर दिया hero motocop मैंने 9.37 पे उसे buy भी कर लिया मैंने 9.47 पे मतलब 35 to 37 एक line के लिए जब हमने trade लिया तब 9.35 to 37 मतलब आप पकड़ के चलो 5 minute और 9.36 to 9.47 आप पकड़ के चलो 11 minute फिर भी 11 minute में किस तरीके से profit हुआ और अगर आप इसे देखोगे तो आप देख सकते हो हमने December futures में काम किया है जबकि हम November में भी कर सकते थे यही तो techniques आपको classes में सिखाई जाती है कि किस तरीके से आपको December November calculate करना है और इस बीच profit अगर मैं आप लोगों के साथ share करूँ देखें profit लेना कितना जरूरी होता है हमने यहाँ पर trade लिया ECC 1656 पर buy किया 1662 पर भीच दिया 5765 पर sell किया 47 पर buy कर लिया 54.50 पर sell किया 40 पर buy किया फिर Nifty 1596 पर sell है 1577.40 पर buy है Overall 3000, 4000, 1300, 600 का profit है और trade totally खत्म है मतलब आप देखो zero trade है buying selling, buying selling सारा खत्म है इसी तरीके से technique से अगर आप trade करोगे तो आपको नहीं लगता है कि आपको भी profit के chances बहुत जादा है तो इसी तरीके से technique सीखिए, strategies सीखिए 10 minute की strategies बहुत easy थी आपने देखा 10 minute में 4000, 10 minute में 3100 10 minute में Nifty का trade अगर आपको मैं बताओ कि किस तरीके से Nifty का trade हुआ है और कितने minute में हुआ है तो आप भी believe नहीं करोगी कि शीतल क्या technique है 10 बच के 2 minute और 10 बच के 5 minute hardly 3-4 minute में trade खत्म है that is the magic of timings timings बहुत ज़रूरी होते है market में ये एक चीज आप नो down कर लीज़े एक तो आपको total करने है जिस तरीके से मैंने आपको बताई कि आज की total अगर आप करोगे तो आज की total जो आ रही है वो आ रही है total 8 आ रही है और उस हिसाब से अगर आपको trade करना है तो आपके word date के हिसाब से अगर 2 तारीक आपको suitable है फिर भी 8 तारीक को अगर मैंने मना किया है तो क्यूं मना किया है वो एक बाद चेक कर लेज़े और इसी तरीके से trade करना है